हलो फ्रेंट्स, फिट से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आटो मोव लॉग पर तो फ्रेंट्स अभी का टाइम है घर पर रहने का, सेफ रहने का और सुसल डिस्टेंसिंग का पर कुछ हमारे जैसे भी लोग हैं जो कार और बाइक एंथोसियास्ट है जो बिना राइड और ड्राइब के बिना कुछ अधूरा सा फिल करते रहते हैं तो गैस टेंसर नहीं लेने का, मैं आप लोगों को इस वीडियो में कुछ स्पोर्स भाइक के बारे में बताने वाला हूँ जो बिगनर के लिए है नई, बिगनर के लिए भी है इस लिस्ट में एंट्री लेवल से लेके लीटर क्लास रॉकेट तक की बाइक है तो वीडियो को लास्ट तक देखें और हाँ सब्सक्राइब कर दो यार तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सुर्वात करते हैं पहले नमर पर है टैनी स्पोर्ट बाइक यह है के टीम आर सी ओन ट्वंटिफाइफ यह बाइक फर्स स्टेज राइडर मतलब बिगिनर राइडर जिनको स्पोर्ट राइडिंग का बिल्कुल भी एक्स्पिरियेंस नहीं है यह बाइक उनके लिए पर्फेक्ट होगी यह बाइक आपको हेवी स्पोर्ट बाइक का पूरा फिल कराएगी विद शार्प हैंडलिंग एंड ग्रेट अग्रेसिव पोस्चर एंड लुक एंड स्टाइल में तो पर्फेक्ट है ही इसका ओवर ओल डैनेमिक शेप यंग अडल्ट को और ज्यादे स्पोर्टी फिल करवाता है पर हाँ अगर आपको ज्यादा ब्याच्पी वाली बाइक चलाने की आदत है तो इसकी पावर में आपको थोड़ी कमी महसूस हो सकती है RC 125 CC का ओन रोड प्राइस है 1,72,000 रोपीज एंड सेकंड नमबर पर बिगिनर स्पोर्ट्स पाइक है वो है यामहा आर्वन फाइफ आर्वन फाइब को प्रापर स्पोर्ट्स पाइक लूप दिया गया है जिसमें स्मूध और ट्रेक्टेबल इंजन लगा हुआ है यह स्पोर्ट्स पाइक डिसेंट टॉप परफॉर्मेंस एंड इम्पैकिबल और खराब रोड पर स्मूध चलने के लिए जाना जाता है यामा आर्वन फाइब 155 सिसी का ओन रोड प्राइज है 1.5 लाक एंड तीसरे नमबर पर हैं एम्टी वन फाइफ इस बाइक को फ्योचे स्टिक एंड पूरा अग्रेसिव लूग देने की कोशिच किया गया है बट यह थोड़ा पोलराइजिंग है मतलब इसका लुक हर किसी को पसंद नहीं आएगा बट इसका रोड प्रेसेंस बहुत अच्छा है यह अपने सेबलिंग आर्वन फाइब की तरह डैनेमिक शेप और बहतरिन हैंडलिंग के लिए पसंद किया जाता है MT15 थोड़ा महेंगा है पर यह एक अच्छा प्रोडेक्ट है जो बच लुक्स, टिसेंट परफॉर्मेंस एंड ग्रेट रोड मैनर ओफर करता है यह महां MT15 में 155cc इंजन लगा है और इसके अन रोल प्राइज है 1.45 लैक पावर के मामले में थोड़ा और आगे बढ़ते हुए नेक्स स्पोर्स बाइक है सुजुकी जिकसर SF यह 250cc, capable, grown-up and mature, full-fared sports बाइक है जिसमें smooth performance and effortless highway cruising ability है पर यह outright of acceleration and sharpness of track focused bike नहीं है इसके ideal companion, daily uses and कभी-कभी occasionaly long ride के लिए भी अच्छा है यह भी एक entry-level sports bike का ही पार्ट है जिकसर SF 250cc bike है and इसका on-road price है 1,80,000 and next है the flagship motorcycle RR310 from Indian company TVS Motor यह एक well-engineered, sharp-less style और full-fared motorcycle है जिसमें quality और performance का पूरा ध्यान रखा गया है साथ ही ride by wire throttle mode और gripper machine road 5 tire भी मिलते हैं यह quite desirable और all-round race sports bike है TVSRR310 को race track के लिए भी पुश किया जा रहा है यह पिछले चारो bike से heavy है तो beginner को इसे easy ride करने में थोड़ी problem हो सकती है इसमें 312 cc का engine लगा हुआ है जो BMW motor road platform से है और इसका on road price है 2.5 lakh और छेटे नंबर पर है KTM Duke 390 इसमें phenomenal performance और सांदार handling के साथ संजबर्दस power का combination है इसलिए इस bike को value for money कहा जाता है जिसे compare करना बहुत ही difficult है इसे launch हुए बहुत time हो गया पर यह अभी भी hugely engaging और entertaining motorcycle है यह bike long ride और adventure ride के लिए ज़्यादा पसंद किया जाता है इसमें 373 cc का engine लगा हुआ है और इसका on road price है 2.7 lakh साथवे नंबर पर है KTM Scalpel Scalpel nickname है KTM 790 Duke का यह sports bike power के मामले में beast है जो everyday ride को और ज़्यादा engaging बनाता है यह bike ज़्यादा तर वो prefer करते हैं जिने off road और stunts का भी सौग होता है previous bikes के मुकाबले इस motorcycle का engine एक insane power deliver करता है इसलिए इस bike को beginner roughly बिलकुल भी नहीं चला सकते है फिर भी इसके बहतरीन handling और compact light weight versatile performance से कोई भी जल्दी used to हो सकता है यह motorcycle का पठाक है यह best middle weight bike है इसलिए इसकी आज भी सबसे ज़्यादा selling होती है यह sports bike 799 CC का है और इसका on road price है 8.6 lakh हाथवे नंबर पर है triumph street triple RS in terms of performance handling and kit के मामले में triumph street RS अपने segment में बहुत ही बहतरीन bike है इसकी versatility and sporty look इसे और ज्यादा attractive बनाती है यह बहुत ही ज्यादा comfort bike है इसे लेकर आप अराम से long drive पर कहीं पर भी जा सकते हैं यह powerful sports bike 765 CC का है और इसका on road price है 11 lakh तो 9 नंबर पर है new BMW S 1000 RR यह एक प्रॉपर लीडर क्लास सूपर बाइक है और यह sports bike only experienced sport rider के लिए है यह performance oriented sports bike compact है इसके electronics package इसके handling को और ज्यादा easy करते हैं अगर आपको 800 CC से और ज्याद अप्ग्रेट करना है तो यह 1000 CC bike आपके लिए बहुत ही बढ़ी option रहेगा इसी sports bike की top speed है 303 km per hour एंड इंडिया में इसकी starting price है 18,00,000 तो आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like, share, subscribe करना ना बूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाए झाल में बाद झाल में बाद वीडियो में आर थार्ज़ को झाल में यहां एंडर वीडियो में इसके ड्रश वीडियो में अजाबाए